हेलो फ्रेंज मिना नमें संजे और आज के विरों के माद से बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास Redmi Note 8 Pro Mobile है और उसमें आपको calling से related कोई प्रॉब्लम आरे जैसे कि call ended का या तो आपको proximity sensor से कोई प्रॉब्लम आरे जैसे कि आपको फॉन को कान के पास ले जाते हो और आपका light बंद हो जाता है उसके बाद on नहीं हो पाता है तो मैं आपको इसके उपर कुछ tips and tricks बताने वाला हूं कुछ आपको बताने वाला हूं जिससे कि आपको इस problem से छुटकारा मिल पाएगा अगर आपके साथ call ended का problem आ रहा है calling related problem आ तो उससे भी आप शुटकारा आपको मिल जाएगा अगर आप अपने phone को कान के पास ले जाते हो आपका proximity sensor नहीं सही धंग से काम करता है तो उसको भी आप वीडियो है और चैनल पर आप नए हो पहली बारा अगर के वीडियो को देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को जोड़ से प्रेस कर लेजएगा क्योंकि मैं इस परकार का helpful लाता ही रहा तो आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को जोड़ से प्रेस कर लेजएगा तो अभी मैं आपको जो जो करने वाला हूँ आपको डिस्पले पे सो हो जाएगा उस प्रकार से आपको अपने फॉन में करना है अगर आपके साथ यह प्रॉलम नहीं आ रहे तो जो जो सेटिंग आपको सब्सक्राइब करना है यह सबसे फर्स्ट में जो सब्सक्राइब को बता रहा हूं यह सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना है और इस पर किलिक करने के बाद है यहां पर वी ओल्ट इनेवल डिखा हुआ है यह जो है सिंपल इसको और ही रखना है आपके फॉन में अगर होगा तो यह और रखने से अगर आपके फोन में फिर भी प्रॉलम आरे तो मैं आपको दूसरा सेटिंग से आपको बता रहता हू और उसके बाद यहां पर एक टेस्टिंग का अपसन आजाएगा डेख सकतहों यहां पर आपको ठ्यान देना है में कि C से section में सीम कार लगा हैं कौन से slot में अगर आप सीम कार बाल में लगा हो या तो में लगा है तो अब की प्रकार से आप किलिक करना है 1, 2 पर तो में संकर टू में लगा हैं तू में for information 2 पर किलिक करता हूं यहां पर देख सकतो एक option आपको मिल जाए यहां पर सिट प्रिफेर नेटवर्क टाइप का तो अगर आपके फोन में यहां पर ल्टी होगा इस परकार से select तो आपको calling में problem आएगा तो इसलिए आपको क्या करना है यहां पर को हटा करके यहां पर LTE, TDSD, M.E. कर सकतो हो और यहां से आपको नहीं समाझ में तो फिर से आपको settings में आना है और यहां पर आपको SIM card and more network पार लिए option पर किलिक करना है और यह बहुत यह असान है इसलिए मैं आपको यह setting यहां से बता रहूं उसके बाद आपको SIM card पर select करना है जिससे आप बात करना चाहते हो और इसके बाद यहां पर प्रिफेर नेटवर्क टैप का option मिल जाएका इस पर आपको टैप करके यहां पर देख़ो तो अनसेलेक्ट है तो यहां पर LTE को select कर देजिए गा उसके लिए आपको calling problem solve हो जाएगा चलिए आपको calling problem को पर मैंने बता दिया आप मैं आपको बता तो कि अगर आप phone को अपने कान के पास ले जाते हो और आपको यहां पर phone off हो जाता है बंद हो जाता है only culture और इस पर टैब करने के बाद में आपको यहांपे call settings को मिला जागा फा को टाप करने के बाद में फिर से हoue को एक incoming call settings का option दिलता है इस पर आपको टैप कर देना है इस पर टैप करोगे यहां पर एक प्रोक्सिमीटी सेंसर का बटन आपको मेलेगा, सिंपल आपको इसको आफ कर देना है, आफ करने से आपका कॉलिंग के टाइम पर आपका प्रोक्सिमीटी सेंसर काम करता है, उसके बार एक बार काम करने के बार आपका फॉन का लाइट आफ कर देता है, और फिर और नहीं हो प